मैं Ramkesh meena, सहायक आचार्य हिंदी B.A Part तृतीय के द्वितीय प्रश्न पत्र में सभी छात्र छात्राओं का स्वागत करता हूँ। ये ई क्लास में आज हम टॉपिक लेकर आए हैं हिन्दी नाटक तथा रंगमंच आधुनिक परिदृश्य। आधुनिक परिदृश्य में हिन्दी नाटक रंगमंच की क्या भूमिका है। स्वतंत्रता काल में हिन्दी नाटक तथा रंगमंच ने आशातीत प्रगति की है। इसके अनेक कारण हैं। दूरदर्शन तथा आकाशवाणी ने इस विधा को अपनी ज़रूरतों के लिए प्रयुक्त किया किया है। पाश्चात्य नाटक तथा रंगमंच के प्रभाव से हिन्दी नाटक तथा रंगमंच समृद्ध हुआ है। नाटक तथा रंगमंच से संबंधित औपचारिक संस्थाओं तथा व्यक्तिगत स्तर पर रंगकर्मियों ने नए नए प्रयोग किए हैं। लोकनाट्य शैलियों का प्रयोग निरंतर बढ़ा है तथा समाज ने नाटक के महत्व को स्वीकार किया है और इससे हिंदी में नए प्रकार के नाटक और रंगमंच का उन्मेष हुआ है। हिन्दी नाटक के आधुनिक परिदृश्य को उसके विविध रूपों से रेखांकित किया जा सकता है। सबसे पहले है काव्य नाटक। काव्य नाटक की परंपरा संस्कृत में रही तो अंग्रेजी में भी शेक्सपियर आदि ने काव्य नाटक लिखे। आधुनिक काल में धर्मवीर भारती के अंधा युग लिखकर काव्य नाटक की सुदृढ़ नींव रखी। अंधा युग हिंदी के उन श्रेष्ठ नाटकों में से है जिनका सबसे अधिक मंचन हुआ है। आज भी रंग निर्देशकों की अंधा युग नाटक पहली पसंद है तथा महाभारत की कथा पर आधारित ये नाटक आज भी समसामयिक लगता है। इस नाटक की काव्यात्मकता जहाँ इसे साहित्यिक दृष्टि से एक कलात्मक रचना बनाती है, वहीं इसकी अर्थव्याप्ति इस नाटक को प्रासंगिक बनाती है। इस नाटक का अश्वत्थामा वर्तमान युग का व्याकुल मनुष्य है जो मूल्यहीन समय में अपनी महत्वाकांक्षाओं को लेकर जी रहा है। अंधा युग का कथानक महाभारत के अंतिम दिन की संध्या से आरंभ होता है, किंतु असल में ये कथा सूत्र काल सीमा का अतिक्रमण कर आधुनिक युग का नाटक बन जाता है। युद्धोत्तर काल में उपजी समस्याओं को केंद्र में रखकर ये नाटक रचा गया है। यह कहना अतिशयोक्ति नहीं है कि अंधा युग नाटक पहली बार काव्य नाटक रंगमंच के गहन संबंधों को परिभाषित करता है। इस दृष्टि से धर्मवीर भारती की यह रचना एक कालजयी रचना मानी जाती है जाएगी। इसे नाटक, काव्य एवं रंगमंच तीनों ही दृष्टियों से बार बार परखा जाएगा। यह हिंदी का सफलतम नाटक है। अंधा युग में अंधा युग के सफल और अभूतपूर्व प्रदर्शनों ने इस कृति को हिंदी में मील का पत्थर तो बनाया ही है, नाटक के क्षेत्र में एक नया मार्ग खोल दिया है। इसी काव्य नाटक से प्रभावित प्रभावित होकर दुष्यंत कुमार ने एक कंठ विश्वाई काव्य नाटक की रचना की। एक कंठ विश्वाई में, एक कंठ विश्वाई में लेखक ने आधुनिक युग की राजनीति राजनीति, भूख हड़ताल, युद्ध की विभीषिका और अमानवीय और परंपरागत रूढ़ियों के अस्वीकार की प्रवृत्ति को उभारा है और यह भी एक प्रभावशाली काव्य नाटक है। डॉक्टर विनय ने एक प्रसन्न मृत्यु नाटक काव्य नाटक की रचना की, जिसमें उन्होंने महाभारत की कथा को आधारित बनाया है, आधार बनाया है। डॉक्टर विनय का ये नाटक भी युद्ध की विभीषिका का चित्रण करता हुआ युद्ध के लिए विरुद्ध आवाज़ उठाता है। यूँ डॉक्टर लक्ष्मीनारायण लाल ने सूखा सरोवर भी एक सफल काव्य नाटक है, जिसमें भी वर्तमान जीवन की समस्याओं को प्रचित्रित करते हैं। हिंदी में अनेक काव्य नाटक लिखे गए, पर जो सफलता धर्मवीर भारती के अंधा युग को मिली, वैसी लोकप्रियता किसी अन्य काव्य नाटक को नहीं मिल सकी। इसी कड़ी में लोक शैली नाटक <clears throat> तो पहला काव्य नाटक और दूसरा लोक शैली नाटक। हमारा लोक नाट्य बहुत प्रसिद्ध रहा है तथा लोक नाट्य की शैलियों का प्रयोग अनेक नाटकों में किया गया है, किंतु हिंदी में अनेक ऐसे नाटक लिखे गए जो पूरे के पूरे रूप में लोक नाटक है, पर अपनी सर्वव्याप्ति में आधुनिक जीवन की विसंगतियों को उभारते हैं। हबीब तनवीर ने इस शैली का बहुत सार्थक प्रयोग किया है। उनके चरणदास चोर तथा पोंगा पंडित जैसे नाटक लोकनाट्य हैं। प्रभावत्मकता की दृष्टि से बहुत उच्च कोटि के हैं। मणि मधुकर के खेला पोलमपुर तथा दुलाई वाली लोकनाट्य ही हैं। हमीदुल्ला का ख्याल भारमली नाटक की कथा ज़रूर ऐतिहासिक है, पर इसे उन्होंने लोक संगीत की नाट्य शैली ख्याल में प्रस्तुत किया है। ऐतिहासिक कथा लोक शैली पर अभिव्यक्ति का लक्ष्य वर्तमान नारी अस्मिता का रेखांकित इसे एक महत्वपूर्ण कृति बनाता है।
ये उदाहरण तो ऐसे हैं जो अपने आकार में ही लोकनाट्य हैं। ऐसे अनेक नाटक लिखे गए हैं जिसमें बीच बीच में लोक शैलियों का प्रयोग लेखकों ने किया है। दिनकर के रश्मिरथी तथा उर्वशी भी काव्य नाटक हैं। इस तरह तीसरी विशेषता है मिथक और आधुनिकता का समन्वय। लेखकों ने, लेखकों के लिए पुरा कथाएँ तथा मिथक प्राचीन काल से ही आकर्षक के केंद्र रहे हैं, किंतु शायद ही किसी लेखक का उद्देश्य किसी मिथक की कथा सुनाना भर लक्ष्य रहा है, पर लेखक ने मिथकों तथा पुरा कथाओं में वर्तमान जीवन की विसंगतियों को देखने का प्रयास किया है। अंधा युग भी महाभारत की कथा के माध्यम से वर्तमान जीवन की जटिलताओं को रेखांकित करता है। जगदीश चंद्र माथुर के कोणार्क, पहला राजा, शारदिया, दशरथ नंदन आदि प्रसिद्ध नाटकों की कथाओं के स्रोत भारतीय मिथक है, पर उनका कथ्य वर्तमान जीवन की उद्विग्नताओं को रेखांकित करता है। वे कोणार्क नाटक में इतिहास, पुराण, मिथक और जनश्रुतियों का कलात्मक मिश्रण मिलता है। पहला राजा में मिथक तथा इतिहास की मिलीजुली अभिव्यक्ति है, जिसमें जगदीश चंद्र माथुर के आधुनिक जीवन और सत्ता की विडंबनाओं को उभारा है। मोहन राकाश के आकाश का आषाढ़ का एक दिन तथा लहरों के राजहंस नाटक इतिहास और मिथक के माध्यम से <clears throat> आधुनिक आधुनिक जीवन की जटिलताओं को प्रस्तुत करते हैं। संभवतः पुराण तथा मिथक कथाएँ लेखकों को वर्तमान जीवन के अनुकूल लगती है, इसलिए वे अपने अपनाने में संकोच नहीं करते हैं। हिंदी में एक और द्रोणाचार्य, शंकर शेष, माधवी भीष्म साहनी, मिस्टर अभिमन्यु, कलंकी, लक्ष्मीनारायण लाल, आठवां सर्ग सुरेंद्र वर्मा, रसगंधर्व मणि मधुकर, देवयानी का कहना है, रमेश बख्शी आदि अनेक ऐसे नाटक हैं जिनकी कथाएँ भले ही मिथकीय हैं पर अर्थभंगिमा से सर्वथा आधुनिक नाटक। चौथी है इतिहास और आधुनिकता का समन्वय। ऐतिहासिक नाटकों की परंपरा को जयशंकर प्रसाद के बाद अनेक नाटकारों ने समृद्ध किया है। प्रसाद भी इतिहास के माध्यम से वर्तमान को समझने का प्रयत्न करते हैं, किंतु वे इतिहास की पूरी गरिमा की रक्षा करते हैं। किंतु बाद के नाटककारों ने इतिहास का उपयोग ही वर्तमान के प्रस्तुतिकरण के लिए किया है। जगदीश चंद्र माथुर के पहला राजा तथा मोहन राकेश की लहरों के राजहंस में इतिहास के संदर्भ में पर यह ऐतिहासिक नाटक नहीं, इनका लक्ष्य वर्तमान की जटिलताओं की प्रस्तुत करना है। भीष्म साहनी के आलमगीर, नंदकिशोर आचार्य के जुल्लेमो सुमानी, नरेंद्र मोहन के कहे कबीर सुनो भाई साधो, आगे का उत्तर प्रियदर्शनी आदि नाटक के कथानक इतिहास से संबद्ध है, पर ये सभी नाटक अर्थ गंभीरता के स्तर पर आधुनिक है। छठा है स्त्री पुरुष संबंधों की नई भावभूमि। स्त्री पुरुष संबंधों की जटिलताएँ तथा नारी जीवन के आधुनिक प्रश्न आधुनिक नाटक का सर्वाधिक स्वीकृत विषय है। औद्योगिक आधुनिकता, आर्थिक विषमता, जन संबंधों की जटिलता, नारी अस्मिता को लेकर स्त्रियों को जागरूकता आदि ने स्त्री पुरुष संबंधों की नई नई व्याख्याएँ हुई हैं। कहीं ये पारिवारिक विघटन के रूप में प्रस्तुत हुआ है तो कहीं व्यक्ति के आंतरिक टूटन के रूप में। इन्हीं संबंधों के बदलाव ने समाज में खंडित व्यक्तित्व पैदा किए हैं तो इन्हीं के कारण अनास्था, मोहभंग, मूल संक्रमण आदि की स्थितियाँ उत्पन्न हुई है। मोहन राकेश ने आधे मधुरे नाटक में भी स्त्री पुरुष संबंधों से उपजे खंडित व्यक्तित्व की समस्या को बड़ी कुशलता से रेखांकित किया है। इस नाटक के चारों पात्र एक ही व्यक्ति के रूप में है। इस व्यक्तित्व विघटन के मूल्य में स्त्री पुरुष संबंधों की नई स्थितियाँ तथा नारी की यौन शुचिता पर प्रश्न चिन्ह लगना लगता है। अतः लगभग सभी नाटककारों ने इस सवाल पर नाटक लिखे हैं। माधवी, भीष्म साहनी, सूर्य की अंतिम किरण से सूर्य की पहली किरण तक, सुरेंद्र वर्मा, ख्याल भारमली, हमीदुल्ला, देवयानी का कहना है, रमेश बख्शी, घरौंदा शंकर शेष, दुलारीबाई मणिमधुकर आदि अनेक नाटकों में स्त्री पुरुष संबंधों के बदलाव की भिन्न भिन्न स्थितियाँ चित्रित हुई है। और इसी रूप में छठा है रूपक अर्थात रेडियो। संचार क्रांति के क्षेत्र में रेडियो पहला कदम था जिसने अपने साहित्यिक स्वरूप की चिंता की की और रक्षा की। इसका इसका कारण शायद ये रहा कि रेडियो से सुमित्रानंदन पंत, जगदीश चंद्र माथुर, गिरजा कुमार माथुर, डॉक्टर नगेंद्र, बालकृष्ण राय, विष्णु प्रभाकर जैसे साहित्यिक प्रतिभाएँ जुड़ी और शायद यही कारण रहा कि रेडियो रूपक के रूप में नाटक की नवीन विधा का विकास हुआ और यूँ सभी नाटककारों के नाटक रेडियो से उनसे प्रसारित हुए तथा चिरंजीत देवराज दिनेश हरिराम आचार्य जैसे नाटककारों ने रेडियो रूपक के लेखन के क्षेत्र में विशिष्ट पहचान बनाई। विष्णु प्रभाकर तथा चिरंजीत के नाटकों तो रेडियो के लिए आवश्यक बन गए थे। इस क्षेत्र में अनेक लोगों का योगदान रहा जिन्होंने इस विधा की समृद्ध किया। और सातवां है एब्सर्ड नाटक। एब्सर्ड नाटक विश्व स्तर पर हुए प्रथम द्वितीय विश्व युद्ध की विभीषिकाओं के ने पूरी मानवता को अनेक डरावनी आशंकाओं से ग्रसित किया तथा महाविनाश की विकराल छाया ने मानव के मन में जो असुरक्षा उत्पन्न की, उसमें सर्वत्र निराशा का वातावरण बना और इस वातावरण ने साहित्य को भी प्रभावित किया। इब्सन तथा डिस्टर्बर्ग जैसे नाटककारों ने नाटक के परंपरागत ढांचे को ध्वस्त करते हुए उसे नया स्लिप देने का प्रयास किया। सैमुअल बेकेट, जयजेने, एडवर्ड आलमी, हेराल्ड पिंटर आदि ने इस शिला संवेदना के परिवर्तन की ओर आगे बढ़ाया। इस नए नाटकों की संवेदना का जिन घटकों ने निर्माण किया, उनमें प्रमुख रहे निस्सारता, अवसाद, विषाद, शून्यता, नैराश्य, अंधकार, अस्थिरता, विभाजित मानसिकता, असुरक्षा की भावना, दयनीयता, क्षणभंगुरता आदि। जीवन की विद्युत बेहुदी, अनर्गल विवश तथा नैराश्यकारी स्थितियों को नए प्रतीक और बिंबों के माध्यम से जिस नाटक ने रूपांतरित किया, उसे एब्सर्ड नाटक की संज्ञा से अभिहित किया गया। एब्सर्ड नाटक जीवन की खंडश भोगने का विरोधी है, अतः वहाँ न कोई आदर्श है न मर्यादा, सब कुछ असंगत और बेतरतीब है। Thank you, धन्यवाद।